नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों Rajasthan GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का। इस सेशन के अंदर साथियों मैं आपके साथ Rajasthan GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन शेयर करूंगा। ये सभी क्वेश्चन साथियों पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए होंगे, जिससे आपको ये भी अंदाजा हो जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन है जो पुराने एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। 10 मिनट की है क्लास होगी साथियों, इसके अंदर आपको 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिल जाएंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ था साथियों अभी, उसका जो पहला पेपर था उसके अंदर साथियों जो यूट्यूब की 10 मिनट वाली क्लास है उसमें 22 क्वेश्चन पूछे गए थे। प्रूफ वीडियो भी उसका डाल दिया गया है, आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। और साथियों Infusion Notes की यूट्यूब चैनल पर डेली आपको 6 बजे इंडिया करंट अफेयर्स मिलता है, 6:30 बजे है जो राजस्थान करंट अफेयर्स मिलता है। तो सेशन आपको ये पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मीराबाई है जो कौन सी सदी की कवयित्री थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है कि मीराबाई है जो कौन सी सदी की कवयित्री थी। तो आंसर रहेगा साथियों ये 16वीं सदी की कवयित्री थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे लिया जाता है, पुराने एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। अगला क्वेश्चन है कि मीराबाई का जन्म स्थान कौन सा है, तो आंसर रहेगा कुड़की। इनका जो जन्म स्थान है वो कौन सा है, तो आंसर रहेगा कुड़की है जो इनका जन्म स्थान है। यानी मीराबाई का जन्म स्थान कौन सा है, कुड़की इनका जन्म स्थान है साथियों, ये आपसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि कवयित्री मीरा के पति का नाम क्या था। ये साथियों असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर पूछा गया था। तो क्वेश्चन का लेवल कौन सा भी हो सकता है, जितने इजी क्वेश्चन होंगे साथियों उतना ही ज्यादा गलत होने का चांस रहता है। आपसे पूछा है कि कवयित्री मीरा के पति का नाम क्या था, तो आंसर है साथियों भोजराज इनके पति का नाम था। इंपॉर्टेंट है साथियों, पर्सन कई बार जो एग्जाम होते हैं उसमें इजी भी आते हैं, टफ भी आते हैं और एवरेज क्वेश्चन भी आते हैं। तो साथियों अपने को जो पुराने पेपर करेंगे उससे काफी फायदा होगा। तो आंसर क्या रहेगा, भोजराज। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि मीरा ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर व्यतीत किया था। ये इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है मीरा ने अपना अंतिम समय है जो किस स्थान पर व्यतीत किया था, तो आंसर है द्वारका के अंदर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा चाहे जूनियर अकाउंटेंट का हो, सूचना सहायक का हो, राजस्थान पुलिस का हो, संगणक का हो, उसमें यह क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, इसे इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। मीरा ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर व्यतीत किया था, तो आंसर है द्वारका में बिताया था अपना अंतिम समय। कहां पर है, द्वारका में। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि दासी मत का संबंध है जो किससे है तो आंसर रहेगा मीरा से। आपसे पूछा गया है कि जो दासी मत है उसका संबंध किससे है तो आंसर रहेगा मीरा से इसका संबंध रहने वाला है। किससे? मीरा से इनका संबंध है जो रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है पदावली रचना किसकी है? दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि पदावली रचना है किसकी है तो आंसर हो जाएगा मीराबाई की है। किसकी है? मीराबाई की है। इसके अलावा साथियों ये भी पूछा जा सकता है कि दासी मत का संबंध है जो किससे है तो आंसर रहेगा मीरा से है। दोनों साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं आपसे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में शामिल हुए थे? ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि राजस्थान के कौन से संत थे जो रामानंद के शिष्य हैं और अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में शामिल हुए थे? तो आंसर रहेगा पिंपाजी, यानी रामानंद के शिष्य हैं और साथियों इन्होंने अपना राज्य त्याग कर गुरु मंडली में शामिल हुए थे। वो कौन थे? पिंपाजी थे साथियों। ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। आपसे पूछा है कि संत पिंपाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो आंसर रहेगा गागरोन। गागरोन में इनका जन्म हुआ था। कहां पर हुआ था? संत पिंपाजी का जन्म गागरोन में इनका जन्म हुआ था साथियों। गागरोन में इनका जन्म हुआ था। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। अगला क्वेश्चन है कि संत संत पिंपा के गुरु कौन थे? ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे अगर संत पिंपा के गुरु कौन थे तो आंसर हो जाएगा रामानंद। कौन थे? संत पिंपा के गुरु कौन थे तो आंसर हो जाएगा रामानंद इनके गुरु थे। संत पिंपा की गुफा कहां पर है? ये इंपॉर्टेंट है साथियों, ये शायद अभी जो प्रतियोगिता परीक्षा हुई थी उसमें पूछा गया था। तो इनकी गुफा है टोडा में और इसको ही लास्ट आंसर है जो कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा माना गया था। साथियों जो हाईकोर्ट एलडीसी का एग्जाम था शायद उसके अंदर यह क्वेश्चन पूछा गया था, संत पिंपा की गुफा कहां पर है? तो टोडा के अंदर इनकी गुफा है, ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि संत धन्ना का जन्म किस जिले में हुआ था? तो आंसर रहेगा टोंक में हुआ था। आंसर क्या रहेगा? टोंक में। संत धन्ना का जन्म है जो किस जिले में हुआ था? तो आंसर हो जाएगा टोंक में इनका जन्म हुआ था साथियों। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि राजस्थान के वे संत कौन हैं जो राजस्थान छोड़कर बनारस गए और रामानंद के शिष्य बन गए? आपसे पूछा है कि राजस्थान के वे संत कौन हैं जो राजस्थान छोड़कर बनारस गए और वहां पर जाकर रामानंद के शिष्य बन गए? तो आंसर रहेगा सेठ धन्ना जी हैं, वो हैं। कौन है? धन्ना जी साथियों जो अपने हैं वो अपने राजस्थान छोड़कर चले गए थे। कहां पर चले गए थे? तो बनारस चले गए थे और वहां पर रामानंद के शिष्य बन गए थे।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि दादू पंथ की मुख्य गद्दी कहाँ पर है? तो नारायणा के अंदर। आपसे पूछा है कि दादू पंथ की मुख्य गद्दी कहाँ पर है? तो आंसर रहेगा नारायणा के अंदर है। दादू पंथ की मुख्य गद्दी कहाँ पर है? नारायणा के अंदर। दादू जी के पार्थिव शरीर को किस स्थान पर समाधि दी गई थी? इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों। क्या रहेगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है कि दादू जी के पार्थिव शरीर को किस स्थान पर समाधि दी गई थी? तो आंसर रहेगा दादू खोल बहरानी के अंदर। <coughs> कहां पर दी गई थी? दादू खोल बहरानी के अंदर साथियों। जो दादू जी हैं इनके पार्थिव शरीर को है जो समाधि दी गई थी। दादू पंथ में सत्संग स्थल कहलाता है तो आंसर है अलख दरीबा। दादू पंथ में सत्संग स्थल क्या कहलाता है? आंसर है अलख दरीबा। दादू पंथ में जो सत्संग स्थल है वो क्या कहलाएगा? तो आंसर हो जाएगा अलख दरीबा कहलाता है। इसे इंपॉर्टेंट कर लेना साथियों, पूछा जाता है एग्जाम में कि दादू पंथ में जो सत्संग स्थल है उन्हें क्या कहते हैं? तो आंसर रहेगा अलख दरीबा। राजस्थान के कबीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो आंसर है दादू दयाल को। ये भी इंपॉर्टेंट है और लगातार साथियों चार या पांच एग्जामों में यह क्वेश्चन अब तक पूछा जा चुका है कि राजस्थान के कबीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो आंसर रहेगा दादू दयाल जी को जाना जाता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे कि किस संप्रदाय के अनुयायी मिलने पर सत्यराम कहकर अभिवादन करते हैं। आपसे पूछा गया है कि किस संप्रदाय के अनुयायी मिलने पर सत्यराम कहकर अभिवादन करते हैं, तो आंसर रहेगा दादू पंथ के जो अनुयायी हैं साथियों वो मिल मिलते हैं तब क्या कहते हैं? सत्याराम सत्याराम कहकर है जो आपस में अभिनंदन करते हैं, अभिवादन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सुप्रसिद्ध कायाबेली ग्रंथ है जो किसकी रचना है? ये आपसे पूछा गया है कि सुप्रसिद्ध कायाबेली जो ग्रंथ है वो किसकी रचना है? तो आंसर रहेगा दादू दयाल की। किसकी है? तो आंसर हो जाएगा दादू दयाल की रचना है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है किसकी रचना है, आंसर हो जाएगा दादू दयाल की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि संत गुण सागर व नाममाला किस संत के द्वारा रचित है? यानी दो ये ग्रंथ हैं, किसके द्वारा रचित हैं? संत गुण सागर व नाममाला किस संत के द्वारा रचित है? तो आंसर हो जाएगा दादू के द्वारा रचित है। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है संत दास जी, ये इंपॉर्टेंट है साथियों। संत दास जी हो गए जगन्नाथ दास और संत रजब जी, गरीबदास जी और माधव दास नामक संतों का संबंध किससे है, संप्रदाय से है? तो आंसर रहेगा दादू पंथ से। दोबारा देखिएगा, संत दास जी, जगन्नाथ दास, संत रजब जी, गरीबदास जी और माधव दास नामक संतों का संबंध है जो किस संप्रदाय से है? तो आंसर रहेगा दादू पंथ से है। इंपॉर्टेंट कर लेना साथियों, पूछा जाएगा किससे रहेगा? दादू पंथ से इनका संबंध रहेगा। दादू पंथ की कितनी शाखाएं हैं? ये भी इंपॉर्टेंट है कि दादू जो पंथ है उसकी कितनी शाखाएं हैं? तो साथियों इसकी शाखाएं हैं पांच।
दादू पंथ की कितनी शाखाएं हैं? तो आंसर रहेगा पांच इसकी शाखाएं हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि खालसा खाकी राजस्थान के किस संप्रदाय के भाग हैं? ये आपसे पूछा है कि खालसा खाकी राजस्थान की किस संप्रदाय के भाग हैं? तो आंसर रहेगा दादू पंथ के, यानी खालसा खाकी ये राजस्थान के किस संप्रदाय से संबंधित हैं? तो आपका आंसर होना चाहिए दादू पंथ से इनका साथियों संबंध है जो रहेगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि दादू दयाल के निधन के पश्चात दादू पंथ का उत्तराधिकारी है जो किसे नियुक्त किया गया था? तो आंसर रहेगा गरीबदास जी को। दादू दयाल के निधन के पश्चात दादू पंथ का उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया गया था? तो आंसर हो जाएगा गरीबदास जी को नियुक्त किया गया था। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, दादू के देहांत के पश्चात नारायणा दादू पंथ की किस उपशाखा का मुख्य स्थान रहा? ये इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है कि दादू के देहांत के पश्चात नारायणा दादू पंथ के किस उपशाखा का मुख्य स्थान रहा? तो आंसर रहेगा खालसा का है जो उपस्थान है मुख्य स्थान रहा था। किस शाखा का, किस उपशाखा का? तो खालसा जो उपशाखा थी उसका प्रमुख स्थान रहा था। दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में है? ये भी साथियों क्वेश्चन है जो पूछा गया था, किसमें? असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर। दादू और उनके जो शिष्य है उनकी जो रचनाएं हैं वो किस भाषा में है? तो ढूंढाड़ी जो भाषा है उसके अंदर जो दादू संप्रदाय और उनके शिष्यों के द्वारा रचनाएं की गई थी वो मिलती है। तो साथियों इस सेशन के अंदर मैंने आपके साथ जो 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे Rajasthan GK के पुराने एग्जाम के अंदर आए हुए वो शेयर किए हैं। साथ ही साथियों 10 मिनट की एक क्लास थी मात्र, और इससे आपको ये फायदा होगा कि आपको ये पता चल जाएगा कि पुराने एग्जाम के अंदर किस प्रकार के क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं। सेशन आपको पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। डेली सुबह साथियों इंडिया करंट अफेयर्स का सेशन आता है छः बजे, साढ़े छः बजे साथियों राजस्थान करंट अफेयर्स आता है। इंस्टाग्राम पर भी जुड़िए, वहाँ पर साथियों आपको डेली वन लाइनर के रूप में इंडिया व राजस्थान का करंट अफेयर्स मिलेगा। इसके अलावा साथियों वहाँ पर जितनी भी सरकारी भर्तियाँ आती हैं उनका वीडियो शॉर्ट वीडियो के माध्यम से साथियों सर आपके दो, आप आपके साथ जानकारी शेयर करते हैं कि कौन सी भर्ती आ गई है और उसकी तारीखें क्या है और उसका सिलेबस क्या है। पूर्ण जानकारी शॉर्ट वीडियो के माध्यम से इंस्टाग्राम पर सर के द्वारा शेयर कर दी जाती है। तो सेशन पसंद आए तो इसे।